यह कमजोरी अब कमजोरी के कारण कितने हैं एक तो कमजोरी होती है खून की कमी से लो हीमोगलोबिन दूसरी कमजोरी होती है अंडर वेट होने से तीसरी कमजोरी होती है विटामिन डी विटामिन बी ट्वैल्व न्यूट्रियेंट्स की कमी से न्यूट्रियेंट्स किसी भी चीज़ की जो डेफिसेंसी है न डेफिसेंसी से और एक कमजोरी होती है अश्ट धातू पुष्ट नहीं होती और एक कमजोरी होती है खाया पिया हजम नहीं होने से खाया पिया हजम नहीं होता उससे कमजोरी होती है ये कमजोरी के पांच कारण बताए और ये बड़ी समस्या है पूरी हिंदुस्तान की फिर डाइबटीज के बाद मैं आगली बातों पर आओंगा बिलड प्रेशर हाट की प्रब्लम कोलेश टॉल और तमाम तरह की जो छोटी मोटी बीमारिया है देखो हीमोगलोबिन की कमी है तो हरी सबजियां खाओ लोग और सुबह सुबह आओला एलेवेरा का जूस पीओ टमाटर का सूप पीओ सुबह सुबह हीमोगलोबिन बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा उपाय कपाल भाती मैंने जब से कपाल भाती किया उससे पहले मेरा हीमोगलोबिन बारह रहता था कपाल भाती करने से पहले जब से मैं कपाल भाती करता हूँ 20 साल से ज़्यादा का काल खंड हो गया उसे पहले मैं आसन और व्यायाम ज़्यादा करता था दोड लगाता था पान पान सो दंड बेठक लगाता था कुस्ती करता था लेकिन जब से मैंने प्राणायम करना सुनू किया है पिछले करीब 20-25 वर्षों से मेरा हेमोगलोबिन 17.5 रहता है लगातार 20 वर्षों से उससे पहले तो चेक ही नहीं करवाया था जब चेक करवाया था उससे पहले तब मेरा 12 था मुझे पता है तो जो कपाल भाती करेंगे उनमें कमजोरी नहीं आएगी दूसरी बात अंडर वेट तो अंडर वेट क्या करें और वेट के लिए तो हम बहुत बताते रहते हैं आश्वगंदा के पत्ते खाओ गोमत्र पीओ अभी मेदो हर लो यह अपुष्टार दलिया लो कपाल भाती करो गरम पाने पीओ बहुत उपाय बताते रहते हैं यह अंडर वेट बड़े परिशान रहते हैं बहुत बावा जी हमारा भी कभी नमबर ले लिया आगरो तो जो अंडर वेट हैं उन्हों को भी कमजोरी लगती है तो अंडर वेट क्या करें अंडर वेट के लिए सब से अच् लेकिन खजूर बाजार से लेके जो आते हो ना सस्ते वाली उसको दो लिया करो कुछ इतने बावले हैं लोग खजूर लाएंगे बाजार से और उसको बिना दोए खा जाते हैं मैंने का इसको दो दो लिया करो बोलो बाबाजी इसके विटामिन्स निकल जाएंगे और मैंने का विटामिन निकलेगी गंदगी निकलेगी बावले दोके खाया करें इसको विटामिन निकल जाएंगे खजूर भी दोके निकलते खजूर दोके खाया करो अंजीर मुनक कादी दोके खाया करो और ये जो किसमिस है न इसको भी गंधक से सलफर से प्रोसेस करते हैं तब इसका ये कलारादी मेंटेन होता है इसको भी दोके खाया करो हर चीज़ को दोके खाना चाहिए डेट खाओ केला खाओ चार केले सुबह दूद के साथ खाओ और दूद में घोट के पी जाओ क्या बोलते हैं बनाना शेक बनाना सेक पीओ फिर शाम को दूद के साथ पी जाओ दो पहर को केला धही के साथ खाओ चार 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 बारह एक दरजन केला रोज खाओ और दो तीन मेहने में तो अकदाम पूरा वजन बढ़ जाएगा आजकल वजन बढ़ाने के चक्कर में लोग क्या क्या जहर खा रहे हैं बाओरे हो रखे और पता नहीं कौन कौन से क्या क्या ढाइट खाते हैं केला और आम सब से बढ़ जाएगा वैसे तो सब को पता है जो आम वाले इलाके के लोग है जो आम खाते है ना उनका आम के सीजन में तीन से पांच किलो वजन बढ़ जाता है फिर घटाना पड़ता है बाद में तो ये आम से वजन बढ़ता है केला से वजन बढ़ता है डेट से वजन बढ़ता अब वजन बढ़ाने के लिए माताओं के लिए special उपाए और माताओं की कमजूरी के लिए भी शतावर शतावर चुरुण खाने से एक तो जिन माताओं बेहनों के breast पूरी नहीं होती है तो उनके stun उभर जाते हैं पूरे आ जाते हैं नहीं तो किसी किसी को बहुत से आप ठière जाते हैं या डॉअ पूरिने मिलती है पूरा पोस्टिक अहर ना मिलने से कमजोरी है तो पोस्टीक अहर भी ना मिलें अमाने दाल रोटी सबजी भी मिले तो आप शतावर का एक चमच एक सतावर एक चमच और इसमीला बीच्वार होता है ना पीला शतावर पीला शतावर विशेश लाब करता है